अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel starcooking। और आज हम बना रहे हैं chap fry, chumps fry, mutton chumps fry. तो ये देख सकते हो आप लोग, तो इस तरीके का ये चाप है मेरे पास। तो अभी मैंने इसको अच्छे से चार से पाँच पानी से वॉश कर लिया है और उसका पूरा पानी भी मैंने निकाल लिया है। और अभी इसे हम लोग कुकर के अंदर डाल देंगे। तो ये मैंने प्रेशर कुकर लिया है और इसे इस तरीके से नीचे प्रेशर कुकर के अंदर इस तरीके से अलग अलग करके इसको बिछा देंगे साइड पे सब। ये देख सकते हो जिस तरीके से मैं रख रही हूँ। और इसके अंदर ज़्यादा कुछ मसाले या कुछ भी हमको ऐड नहीं करना है, सिर्फ ये चाप इसमें रख देनी है गोश्त मतलब कुकर के अंदर। और अब इसके अंदर हम लोग थोड़ा नमक डालेंगे। तो नमक मैं आधा चम्मच ही डालूंगी क्योंकि इसका जो मसाला तैयार करेंगे उसमें भी हमें नमक डालना है। तो मैंने आधा चम्मच के करीब इसमें नमक ऐड कर दिया है। और अभी मैं इसके अंदर डाल दूंगी अदरक लहसुन। तो अदरक लहसुन भी हमें सिर्फ आधा चम्मच के करीब ही डालना है क्योंकि पेस्ट बनाएंगे जब भी। और ये आधा प्याज लिया है मैंने, देख सकते हो, सिर्फ आधा प्याज खुशबू के लिए, खुशबू बहुत अच्छी इसके अंदर आएगी तो इसीलिए रफली चॉप कर ले इसे इस तरीके से। देखिए मैंने मोटा मोटा इसे कट कर लिया है हाथों से और ये रेडी है अब। और मैं इसमें पानी वानी नहीं डालूंगी कि जो mutton का जो पानी निकलेगा, गोश्त का पानी, उसी के अंदर ये सिर्फ हमें इसे डेढ़ या एक सीटी, टोटल आप दो सीटी पकड़ लो, दो सीटी आपको लगानी है कुकर में, दो विसल बजानी है और कुकर की गैस बंद कर देनी है। मैं पानी ऐड नहीं कर रही हूँ। और अभी मैंने इसमें कुछ हिलाया भी नहीं है। अभी मैं कुकर को इस तरीके से घुमा के इसका सब पेस्ट और नमक आपस में मिक्स कर दूँगी। और ये देखिए मैंने कुकर इसके अंदर रख दिया है और अभी रेडी है। मैंने एक प्लेट में से निकाल लेती हूँ। तो देखिए दो सीटी के बाद मैंने प्लेट में से निकाल लिया, तो उसका जो एक्स्ट्रा पानी था उसे भी मैंने निकाल लिया। और ये देख सकते हो, तो mutton बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा ये मतलब हल्की सी कसर इसमें रहनी चाहिए। हल्की कसर मीन्स आपको अस्सी परसेंट इसको कुक कर लेना है। तो बस अब इसके लिए मसाले क्या चाहिए तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो मसालों में देखिए मैंने ली है कूटी लाल मिर्च ली है, कूटा धनिया लिया है, कसूरी मेथी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और ये ज़ीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक लिया है आधा चम्मच। बस यही मसाले मैंने लिए हैं। और साथ में हम लेंगे, ये मैंने लिया है बेसन, इसको मैंने भून लिया है तो करीब ये भी दो चम्मच मैंने ले लिया है। और इसी के साथ ये कॉर्नफ्लोर ये भी दो चम्मच है, चावल का आटा ये भी दो चम्मच है। और अभी ये लिया है मैंने एक नींबू का रस, तो देखिए तो ये नींबू का रस लिया है, तो ये एक नींबू का रस है मेरे पास। और मैंने ली है दही भी लेंगे, आधा कप के करीब दही लेंगे। तो अभी सब जो पाउडर है, बेसन, कॉर्नफ्लोर, मैदा और ये सॉरी चावल का आटा, ये सब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। ये सब ऐड करने के बाद अच्छे से सारा मसाला इसके अंदर डाल देंगे। तो ये जो आ, मैंने mutton की चाप जो ली है ये करीब एक किलो के करीब लिया है मैंने। तो आप अपने हिसाब से जितना आप ले रहे हो तो वो हिसाब से आप इसकी जो क्वांटिटी है मसाले की कम ज़्यादा कर सकते हो। ये एक किलो के चाप के हिसाब से मैंने लिया है। और अभी इसके अंदर मैं डाल दूँगी आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा कप मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दही। तो ये पंजाबी दही मैंने डाली है और ये मैं डाल रही हूँ नींबू का रस। और अभी मसालों को इन सब चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और ज़रूरत पड़ेगा तो मैं बीच में इसमें पानी भी ऐड करूँगी। और अगर आपको लगता है कि इसमें आप फूड कलर डालना चाहते हो या रेड कलर डालना चाहते हो तो आप लोग ऐड कर सकते हो। आपको अगर हरी मिर्च पेस्ट में बनाना है तो आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे लाल मिर्च पेस्ट में, लाल मिर्च भुक्की में बना रही हूँ। तो ये मैंने लाल मिर्च का बना रही हूँ मैं अभी। तो देखिए इस तरीके से ये एक मैंने पेस्ट, बहुत पतला भी नहीं करना है हमें, जिस तरीके से हम पकौड़े के लिए जो बनाते हैं भजिया वगैरह के लिए, उसी तरीके का हमको एक बना लेना है। और सभी चाप को इसके अंदर अच्छे से रैप करना है और को हाथ से कोटिंग करनी है आपको। आपने इसमें डुबो के डायरेक्ट नहीं डालना है क्योंकि जो बैटर है वो काफ़ी थिक है। और मैंने हाथ से ही सब चाप रेडी की है। तो देखिए मसाला जो एक्स्ट्रा था उसे निकाल ले ऊपर से, और जितना चाप में ज़रूरत है उतना ही आप लगाकर। और यहाँ साइड में तेल गरम करने रख दिया था, तेल भी गरम हो चुका है। तेल को बहुत ज़्यादा गरम ना करें, मीडियम गरम करें ताकि जो चाप है वो ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट लगे खाने में। तो देखिए अभी एक ही बारी में जितने इसमें चाप आज बैठ जाएगी तवे में उतनी मैं डाल दूँगी। तो ये देख सकते हो आप लोग इस तरीके से। तो इन आप लोग भी बनाएं, इंशाल्लाह आप लोग को बहुत पसंद आने वाली है। आप चाप में बना सकते हो या जो कूटा हुआ गोश्त जिसको बोलते हैं तो आप उसमें भी बना सकते हो। जैसे कि गोश्त की जो बोटी होती है उसको छुरे से चपटा किया जाता है, छुरा मारकर, और वो बोटियाँ ऐसी मतलब चपटी चपटी उसकी ऐसी परतें बन जाती है और उसको भी इस तरीके का मसाला लगा के आप लोग फ्राई करके बना सकते हो, वो भी बहुत अच्छा लगता है। और देखिए ये एक साइड से मैंने इसको पहले पकने दिया है, फिर दूसरी साइड में से पलटूंगी। बीच में थोड़ा चिपक गया है तो इसको हम चिमटे से तोड़ लेंगे। तो ये देख सकते हो आप लोग कलर और खुशबू तो माशाल्लाह बहुत अच्छी आ रही है। और कसूरी मेथी डाली है ना, कसूरी मेथी की खुशबू बहुत अच्छी निकल के आ रही है इसके अंदर। और इस तरीके से आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए तो ये चाप जो है कितनी अच्छी और कितनी मज़े की लग रही है देखने में। और ये रेडी है तो अभी मैं एक एक करके इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है इसे निकाल कर मैं इसे एक प्लेट में रखती जाऊंगी। ये देख सकते हैं आप लोग, देख के ही मन कर रहा है कि बस खा लो। और ये गरम गरम खाने में बहुत अच्छी लगती है, नींबू के साथ या प्याज वगैरह के साथ आप अगर इसे खाओगे ना तो ये बहुत अच्छी लगेगी आपको। तो बस ये जो पहला बेस था मैंने निकाल लिया, अभी सेकंड बेस इसमें डाल देते हैं। तो ये देखिए, तब सेकंड बेस भी मैं, और मैंने सभी चाप को रेडी कर लिया और उतना पूरा मसाला मेरे एक किलो चाप के लिए परफेक्ट था, पूरा ख़त्म हो गया है। ऐसा नहीं कि मुझे कम पड़ा या मुझे दोबारा बनाना पड़ा। एक किलो चाप के लिए उस मसाले का जो मेजरमेंट था वो एकदम सही था। तो आप भी उसी मेजरमेंट के हिसाब से बनाइएगा, बड़ा एकदम सही बनेगा, एकदम परफेक्ट बनेगा। नमक वगैरह सब माशाल्लाह बहुत अच्छे से सब चीज़ें इसके अंदर आ गई थी। और ये देख सकते हो चापें जो है वो रेडी हो चुकी है और पूरे घर में chap fry जो मैंने की उसकी खुशबू हो गई है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये लीजिए, बीच में मैं रख दूँगी थोड़े लच्छा प्याज और एक नींबू का टुकड़ा। नींबू और लच्छा प्याज के साथ ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो अभी तक के आप लोगों ने अगर इस तरीके का recipe नहीं try kiya hai तो ये recipe ज़रूर try कीजिएगा, आप लोग को बहुत पसंद आएगी। और इसको अंडे में भी बनाया जाता है, तो मैं अंडे वाली भी आप लोग के साथ इंशाल्लाह बहुत जल्दी शेयर करूँगी, लेकिन इस बार मैंने इस तरीके से बनाई हूँ। तो ये देख सकते हो आप लोग इसका कलर, और देख के आपका मन कर रहा होगा खाने का, तो आप लोग भी आ जाइए खाने और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये recipe आप लोगों को कैसी लगी। और अगर आप लोगों ने इस तरीके की चाप पहले try की है तो वो भी मुझे कमेंट करके बताना। ये देखिए कितनी अमेज़। आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाइक सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।